जय हिंद और welcome to my YouTube channel. तो आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे। फिर आपका भाई, आपका दोस्त फिर हाजिर है आज एक नए ब्लॉग के साथ। तो वीडियो पर बने रहिए। चलिए बताता हूँ, कभी आपने, कभी न कभी आपने Indian railway में सफ़र किया होगा, कभी न कभी, कहीं न कहीं। तो क्या आपने एक चीज़ नोटिस की? आपने रेलवे ट्रैक देखा होगा, स्लीपर देखा होगा, गिट्टी देखा होगा। तो मैं उसी गिट्टी की बात करने आज आया हूँ। उस गिट्टी का क्या मतलब होता है? तो चैनल पर बने रहिए और आपको सीधे हम समझाते हैं ले जाकर वीडियो में, क्योंकि ऐसे समझाने से आपको ज़्यादा समझ में नहीं आएगा। तो चैनल पर बने रहिए, ठीक है। चलिए सीधे चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ये है पत्थर रेलवे ट्रैक के पास, बगल, बीच ये पत्थर, और ये देख सकते हैं आप, ये रहा स्लीपर। तो स्लीपर और पत्थर, उसके बाद पटरी। तो आइए समझते हैं कि इसका क्या मतलब है। तो इसका मतलब ये है, बहुत ही आसान शब्दों में, क्योंकि आप लोगों ने कई बार सफ़र किया होगा, रेलवे ट्रैक पर Indian railway से सफ़र किया होगा, लेकिन आप लोगों ने कभी ये कभी जानने की कोशिश की कि जो ये पत्थर रहते हैं रेलवे ट्रैक के बीच में, इनका क्या काम होता है? तो मैं वही समझाने आया हूँ और बहुत अच्छी तरह समझाऊँगा। तो चलिए समझते हैं। तो ये रेलवे ट्रैक है और ये पत्थर पड़ा है। तो आपने कभी सोचा है क्या, कभी आपने देखा होगा, कभी भी आपने सफ़र किया होगा तो आपने ये देखा होगा कि कभी रेलवे ट्रैक के बीच में गोल पत्थर नहीं आप देखे होंगे। गोल पत्थर, जैसे कि गोल पत्थर होते हैं, आपने वो नहीं देखे होंगे। आपने ये देखे होंगे कि नुकीले नुकीले पत्थर और बड़े पत्थर, बड़े साइज हो सकते हैं और नुकीले पत्थर हो सकते हैं, लेकिन आपने कभी इन्हें गोल नहीं देखा होगा। तो इसका मेन कारण ये है, इसका यही मेन कारण है कि कि पत्थर ये इतनी भारी भरकम ट्रेन जो चलती है इस रेलवे ट्रैक से होकर गुजरती है, इतनी भारी भरकम ट्रेन को ये स्लीपर और ये लोहे का पटरी ये नहीं संभाल पाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा एवरेज स्पीड जो ट्रेन की रहती है 110 80 प्रति घंटा से होती है। तो इन पत्थर का जो काम रहता है, जैसे कि कभी आपने देखा होगा बारिश बहुत होती है, तो बारिश होती है तो ये पत्थर का काम रहता है कि ये मिट्टी को खिसकने नहीं देता है, और ये मिट्टी को खिसकने नहीं देता है, और इसमें ना कोई पेड़ उग पाएगा, ना ही कोई ज़्यादा घास उग पाएगी, और इससे संतुलन बना रहेगा और पटरी को कोई दिक्कत नहीं होगी। और जो ये स्लीपर है इसको ये जकड़े रहता है, इसको ये जकड़े रहता है, जिससे कि कोई हादसा नहीं होता है और ट्रेन आराम से आसानी से अपने एवरेज स्पीड से निकल जाती है। इसका यही काम रहता है कि ये पटरी को जकड़े रहता है और ना ही कोई हादसा होने से ये रोकता है। उसके बाद जब पानी बरसात होती है, फिर बरसात से बहुत ज़्यादा फ़ायदे में रहता है। बरसात को भी ये रोकता है, ना ही पटरी पर ना पानी जमा होने देता है और ना ही मिट्टी खसकने देता है और ये पटरी को जकड़े रहता है, जिससे ट्रेन आसानी से अपनी एवरेज स्पीड से निकल जाती है। तो इस पत्थर का काम यही रहता है। तो उम्मीद होगा कि आपको ये जानकारी समझ में आ गई होगी कि पत्थर का क्या काम रहता है और गोलाकार पत्थर रेलवे ट्रैक में क्यों नहीं डाला जाता है। तो यही कारण रहता है कि गोलाकार पत्थर खसक जाएगा अगर ट्रेन वहाँ से गुजरेगी। आपने देखा होगा एवरेज स्पीड 110 80 के बीच में रहती है, जिससे इसका ये सहारा रहता है, जिसे सहारा बोलते हैं। और ये पटरी को जकड़े रहता है, स्लीपर को जकड़े रहता है और ज़्यादा मात्रा में आपको पत्थर इसलिए डाला जाता है कि कोई होनी ना हो पाए और ट्रेन आराम से अपने एवरेज स्पीड पर गंतव्य स्थान तक निकल जाए। तो इसका यही काम रहता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना।